सब्सक्राइब करते हों कि आप लोग जो भी एंड्रोइट को अपडेट करते हो कोई भी स्वाब बेर अपडेट करते हो तो उसे आप अनिस्टॉल कैसे कर सकते हो फिर से तो यह वीडियो बहुत इंपॉटन्ट होने वाल आप लोग लिए अगर आप लोग चानल पहली बार देख रहे हो चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके नॉटिफिकेशन आल पे कर दीजएगा ताकि आपको हर एक वीडियो की नॉटिफिकेशन मिल जाए और यह वीडियो मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग का यह कुश्चन था कि हम लोग जो भी अपडेट अपडेट करते हैं वो अपडेट सही नहीं है तो पुराने वाले अपडेट में फिर से कैसे हम आए ठीक है बहुत लोग का यह कुश्चन आ रहा था कि हम लोग को अपडेट को अनिस्टाल करना और बहुत लोग के डिवाइस में भी तक अपडेट नहीं मिला है और बहुत लोग को मिल भी चुका है बट वो अपडेट अच्छा नहीं है तो वो लोग बोल रहे हैं कि जो पुराना अपडेट है वो ही अपडेट रहना चाहिए तो इस बड़म बताने वाला हूं कि कैसे यह ट्रिक्स को अपलाई करना है तो आपको फोन के सैटिंग में चेले जाना है फोन के जाने कि है तो अडिशंटम सैटिंग में चानन जाना यह तो ओपो के फोन के में में मिलंब बतार हूं अब अगर इसे और बी अदर फोनके ऊपर आप कर सकते हूं and backup and restore option में select कर देना जैसे आप select कर देते हो तो आपको backup and restore सबसे पहले open कर लिना ठीक है इसको backup and restore करने का तो local backups में आपको जा करके backups को local आपको ये कर लिना है update कर लिना है and backup my data check out कर सकते हो याप लिखा होगा backup my data backup accounts automatic restore and erase all data factory reset में को चले जाना है and आपको जाकर जो भी आपको जैसे कि suppose आपको network system तो network option वाले प्सेलेट कर लिना है reset system settings on-lip कर देना and erase all data में कर देते हैं अगर आप ये settings को use करते हो and आप phone के अपने phone को reset कर देते हो तो automatic जो आपका update है वो पुराने वाले update में आ जाएगा and ये कैसा लगा वीडियो चोड़ा सा वीडियो था आप मुझे comment से ने बताएंगे मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और खास कुछ और review निक्स वीडियो के लिकर तब तक के लिए goodbye take care and bye bye